नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं sabsetejnews. प्रधानमंत्री ने पटना में बोला है कि हमने हज यात्रियों की, जो वहां जाने वाले हज यात्रियों की संख्या थी वो 1,75,000 से बढ़ाकर 2 लाख कर दी है। ऐसे में देश का मुसलमान क्या कहता है, उ-, उसको कैसी, उसका प्रतिक्रिया क्या है, इसी को देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नगर पालिका अध्यक्ष Mau अरशद जमाल। बहुत स्वागत है आपका sabsetejnews पर। अ, इनसे सवाल करेंगे कि क्या ये modi की इस जो घोषणा है उनके इस प्रयास से खुश हैं या उनका कुछ और कहना है। क्या सर, जो आज modi जी ने घोषणा की उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बात कहूँगा कि अब वो हमारे प्रधानमंत्री हैं, कुछ कहना भी ठीक नहीं है, लेकिन बड़ा शर्म आती है कि देश का कोई प्रधानमंत्री जब झूठ बोलता है तो बड़ा कष्ट होता है।
वो तो बोले कि एक पचहत्तर से हमने दो कर दिया।
मैं बोल रहा हूँ ना, मैं बता रहा हूँ आपको, सुनिए ना आप। इसमें कोई कमाल भारत सरकार का नहीं है। भारत सरकार तो चाहती है कि वो जो कोटा 1,75,000 का है वो 20 लाख हो जाए, क्योंकि इनको इससे रेवेन्यू मिलता है ना। तो इसमें सऊदी हुकूमत ने कोटे को बढ़ाया है, 25,000 कोटा बढ़ाया है। जो कोटा 1,75,000 था उसको बढ़ाकर 2 लाख किया है। और उसमें भी जो हज कमेटी के माध्यम से जाते हैं उसमें पूरा 25,000 का इजाफा नहीं हुआ, बल्कि जो प्राइवेट टूर के जरिए हज करने जाते हैं उसमें भी इजाफा, दोनों को मिला के 25,000 का इजाफा हुआ है कि यानी 1,75,000 जाते थे कुल मिलाकर, वो अब 2 लाख जाएंगे। हमारी सरकार तो चाहती है कि वो कोटा 20 लाख हो जाए, क्योंकि सरकार को उसमें बहुत बड़ा रेवेन्यू का लाभ है। <clears throat> आपको सिर्फ एक बात बताऊं कि आप यहाँ से सऊदी अगर जाना चाहते हो, हिंदुस्तान से सऊदी जाना चाहते हो, यानी बनारस से आप जाएं या गोरखपुर से जाएं, या गोरखपुर से नहीं जाता, या लखनऊ से या बम्बई, कहीं से भी जाते हैं, तो दोनों तरफ का आने और जाने का किराया जो होता है वो 24,000 के आसपास होता है। किसी से भी आप कहीं से भी टिकट बनाने वाले से आप पूछो, वो आपको बता देगा। आम आदमी यानी मुसलमानों में ही अगर नौकरी करने के लिए हमारे नौजवान जाते हैं तो उनका किराया 24,000 रुपया आने और जाने का लगता है, अगर 2 महीना पहले हम टिकट बनवाते हैं तो। और वही मुसलमान जब हज करने जाता है तो उससे 81,000 रुपया आने और जाने का लिया जाता है। इस बात को क्यों नहीं modi सरकार बताती?
उसी जगह का,
उसी जगह का, उसी मुल्क का, इसी मुल्क से, भारत से अगर कोई हज करने जाएगा तो आने और जाने का फ्लाइट का किराया उसका 81,000 रुपया भारत सरकार लेती है। और वही आदमी अगर किसी दूसरे काम से जाता है, अगर सऊदी ही जाता है, तो उससे उसका किराया लिया जाता है 24,000 रुपये। और कि-, हवाई जहाज भी जो हाजियों को जिस हवाई जहाज से ले जाती है एयर इंडिया, इंतहाई दर्जे का खटारा, बहुत ही कोई सहूलत वाला जहाज नहीं है, बहुत जो सेकंड हैंड क्राफ्ट है उसको ले जाते हैं
अच्छा, उसके अलावा किसी की परमिशन नहीं है क्या?
ना। उसके अलावा किसी परमिशन देते नहीं, इन्होंने खोलते, यही तुम्हारी मांग है एक जमाने से।
हाँ।
हमारा ये कहना है कि आप इसको ओपन क्यों नहीं करते भाई? हमको जाना है सऊदी, तो अगर हम अपने किसी और काम से जाते हैं तो हम जिस जहाज से चाहें सऊदी जा सकते हैं, और जब हम जहाज करने जाते हैं तो सरकार कहती है नहीं, आपको हमारे ही जहाज से जाना पड़ेगा। और मुझको इसमें एक किस्सा याद आ गया। एक आदमी ने कहा कि ये मेरा ऊंट है, मैं सौ रुपए का इसको बेचूंगा, और उसके साथ शर्त लगा दी कि उसके साथ बिल्ली है, बिल्ली की कीमत एक लाख रुपया है, ऊंट उसी को देंगे जो बिल्ली के साथ ऊंट लेगा। ये जो भारत सरकार कर रही है, अगर सही मायने में Modi जी एक जिम्मेदार व्यक्ति हैं, जिम्मेदार का मैं कह रहा हूँ देश के सबसे ज्यादा बड़े जिम्मेदार व्यक्ति हैं, उनका कोई बात कहना जिम्मेदारी के दायरे में आता है और उनको इस तरह की बातें, गैर जिम्मेदाराना बातें नहीं करना चाहिए। भारत सरकार तो चाहती है कि कोटा हमारा एक लाख से दो लाख से बढ़ाकर बीस लाख हो जाए, क्योंकि इनका इसमें लाभ, इनको क्या आपत्ति है कोटा बढ़ाने में। कोटा बढ़ाने का काम सऊदी गवर्नमेंट ने किया है और इस काम को सरकार को जो दरअसल हाजियों को देना चाहिए था, एक तो सब्सिडी सरकार ने खत्म कर दी, आप जानते हैं, एक सुविधा तो सरकार ने पहले हल्ले में खत्म कर दी, आते ही इन्होंने शुरू कर दिया था और दो किस्तों में करके पूरी सब्सिडी समाप्त कर दी। दूसरा जो सबसे बड़ी समस्या है वो यही है कि जब हम किसी भी एयर जेट या और बहुत सारी सारे विमान जाते हैं, जो सारी कंपनियों के जो विमान जाते हैं उससे किराया चौबीस हजार रुपये है, तो भारत सरकार इक्यासी हजार रुपये किराया क्यों लेती है, इसका जवाब Modi जी को देना चाहिए।
तो इन्होंने कहा कि भाई किराया बढ़ा है और किराया आखिर में हम अपने काम से जाएंगे तो वहाँ चौबीस हजार में जाएंगे, लेकिन हज करने यानी कि हम अपने इबादत के काम में जाएंगे तो हमसे सरकार इक्यासी हजार क्यों लेती है। आइए और कुछ बातें जानते हैं। हज यात्रा में क्या कुछ वर्तमान सरकार में आपको सहूलियत मिली है या पूर्ववर्ती सरकार में आपको सहूलियत थी, इसके बारे में कुछ बताएं।
देखिए, इसका इस सरकार से तो आई तो इससे हम हम लोगों का एक नुकसान हुआ कि हमारी सब्सिडी ख़त्म हो गई। बाकी कोई अलग से जहाँ तक सहूलत की बात है तो अलग से किसी प्रकार की कोई सहूलत हाजियों को नहीं मिली है और तमाम लोग हज करने जाते हैं। मेरे घर से भी इस साल कई लोग गए थे, मगर कोई अलग से सुविधा या अलग से सहूलत नहीं है, जैसे व्यवस्था पहले चले। हाँ, वहाँ की व्यवस्था, वहाँ जो सऊदी गवर्नमेंट जो व्यवस्था करती है वो मैं सरकार से कहूँगा कि आपके वहाँ भी बड़े बड़े आयोजन होते हैं, कुंभ का मेला होता है या इस तरह का बहुत बड़े बड़े आयोजन होते हैं जिसमें लाखों लाख की तादाद में लोग शरीक होते हैं, लेकिन सरकार को स्पेशली हज के अवसर पर जो वहाँ व्यवस्था बनाई जाती है उस व्यवस्था को जाकर देखना चाहिए और सीखना चाहिए।
जैसा कि आपने कहा कि सरकार की तरफ से कोई व्यवस्था नहीं होती है और हम सब्सिडी भी ले ली गई, तो ऐसे में Modi जो बात बोल रहे हैं कि भाइयों और देश के मुसलमान भाइयों, तो इस पर आपका क्या रिएक्शन है? आपको क्योंकि राजनीतिक व्यक्ति हैं इसलिए आपका एक रिएक्शन क्या?
देखिए, मैं कोई राजनीतिक व्यक्ति होने के नाते ये बात नहीं कह रहा हूं, लेकिन मैं तो एक एक कॉमन सी बात कर रहा
अगर अरशद जमाल नगर पालिका और सपा नेता पूर्व लोक घोसी लोकसभा के प्रत्याशी समाजवादी पार्टी से अगर हम बात करें, चलिए आपको तो उस तरह कहते हैं, एक बात करें तो क्या कहना होगा आपका?
हूं। देखिए, मैं एक साधारण व्यक्ति की तरह से एक बात कर रहा हूं और मैं यही कह रहा हूं कि मुझे अफसोस होता है कि मेरे प्रधानमंत्री कितना ज्यादा झूठ बोलते हैं। इन्हें गैर जिम्मेदारी की बात उन्हें नहीं करनी चाहिए। मैंने जो बातें आपको बता दी हैं उसमें किसी भी बात की आप जांच करा लीजिए, एक बात भी गलत नहीं निकलेगी। सरकार को एक हजार करोड़ के आसपास रुपया, दो लाख लोगों से आप जोड़ लीजिए कि ये चालीस हजार रुपया जो या पैंतीस हजार रुपया फी व्यक्ति अधिक ले रहे हैं, दो लाख लोगों में ये अमाउंट कितना बढ़ेगा।
कई सौ करोड़ रुपया बनेगा। तो सरकार ने हज को भी इनकम का जरिया बना लिया है। और एक तरफ आप दूसरे जो हमारे भाई हैं वो अगर किसी धार्मिक अपने सफ़र पे जाते हैं तो उन्हें हर तरह की आप मराआत देते हैं, तो वो इस मुसलमान भी इस देश का नागरिक है, तो उसका भी हक बनता है कि उससे उसकी मराआत और उसकी सहूलियात को छीनिए मत, कम से कम जो सहूलियात मिल रही हैं वो तो बाकी रहने दीजिए, और जितने अखराजात हैं हमारे उसको बढ़ाने का प्रयास मत करिए।
तो क्या सरकार सौतेला व्यवहार कर रही है क्या?
बेशक कर रही है, इसमें कोई शुबा ही नहीं है। हम यहीं इसी मुल्क में रह के देख रहे हैं कि एक तरफ तो आप जो लोग हमारे इसी मुल्क के जो दूसरे तबके के जो भाई हैं उनकी तीर्थ यात्राओं में आप तमाम तरह सुविधाएं दे रहे हैं, और अगर एक मुसलमान तीर्थ यात्रा पे जाता है, मक्का मदीना जाता है, तो उसकी सुविधाएं आप कम करते जा रहे हैं दिन ब दिन, उसके सब्सिडी को समाप्त कर रहे हैं। एक तरफ तो सब्सिडी आप दे रहे हैं और एक तरफ आप सब्सिडी समाप्त कर रहे हैं। तो ये दो तरह का एक जमहूरी मुल्क में रह के किसी देश के देश की किसी भी राजनीतिक दल को इस दो तरह का सौतेला स्वीकार नहीं करना चाहिए। जो भी करिए आप एक साथ करिए, हम हम तो इस देश के साथ हैं।
तो ये थे अरशद जमाल जो बता रहे थे सारी बारीकियों को और साथ ही साथ कह रहे थे कि अगर एक मुल्क में रहना है तो दो तरफा कानून क्यों। ऐसे ही ताजा तरीन वीडियो के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो आपको कैसा लगा और बातें कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न जरूर कीजिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाएं।